वेलकम फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है आईसीएआर नेट एकेडमी के इस सेशन में, जो कि हम पार्ट थ्री लेकर के आपके सामने आए हैं, जिसमें हम बात कर रहे हैं I C R A S R B NET M S C A G की तैयारी आप कर रहे हो तो भी, जे आर एफ और एस आर एफ की तैयारी आप कर रहे हो तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा, स्पेशली उन अभ्यर्थियों के लिए जो आई सी आर एग्रोनॉमी से नेट के तैयारी कर रहे हैं। चलिए समय को नंबर बात करते हुए शुरू करते हैं सेशन। पचास तक हम पार्ट टू में दिए थे, दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से देखना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि सीक्वेंस बहुत ज़रूरी होता है। चलिए देखते हैं इक्यानवा क्वेश्चन, फिफ्टी वन नंबर का क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या कह रहा है। ये कह रहा है lentil is generally intercropped with, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? लेंटिल को इंटरक्रॉप के रूप में किसके साथ प्रयोग किया जा सकता है, तो कौन सा सही हो जाएगा? बिल्कुल बार्ली के साथ भी किया जा सकता है, मस्टर्ड के साथ भी और आटमन शुगर केन के साथ भी। तो ऑल ऑफ दीज ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो most ideal catch crop raised for fodder is, most ideal catch crop raised for fodder is, तो वो कौन सी क्रॉप है? बिल्कुल तो हॉर्स ग्राम है, जो ये आइडियल कैच क्रॉप है, बिल्कुल घास के लिए इसका, चारे के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, आइडियल कैच क्रॉप के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है, तो हॉर्स ग्राम बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है most critical stage for N requirement of soybean. Soybean को, सोयाबीन के लिए एन की जो रिक्वायरमेंट होती है वो क्रिटिकल स्टेज कौन सा होता है, कौन सी अवस्था होती है जिसमें सोयाबीन को एन की सर्वाधिक ज़रूरत होती है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। फ्लावरिंग स्टेज जो है उस पर सोयाबीन को नाइट्रोजन की सर्वाधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। आगे बात करेंगे 54 नंबर क्वेश्चन की, protein and oil content of soybean, बिल्कुल हलवा हो गया है ये question. Protein and oil content of soybean dash and dash प्रतिशत परसेंटेज रिस्पेक्टिवली, कितने परसेंट प्रोटीन होता है और कितने परसेंट बिल्कुल ऑयल होता है, तो हमारा बिल्कुल राइट आंसर है ए, तिरालीस परसेंट जो होता है वो हमारा प्रोटीन पाया जाता है, फोर्टी थ्री परसेंट, और जो ट्वेंटी परसेंट होता है वो हमारा ऑयल होता है। किसमें? ग्राउंड सोयाबीन की बात कर रहा है यहाँ पे, सोयाबीन में हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। तिरालीस परसेंट प्रोटीन होता है और बीस परसेंट हमारा ऑयल पाया जाता है सोयाबीन के फसल से। अगला क्वेश्चन हमारा ground nut, ground nut is sensitive to, जो हमारी मूंगफली होती है वो किसके प्रति सेंसिटिव होती है? तो बिल्कुल हमारा राइट आंसर हो जाएगा all of these. Poor drainage रहेगा तो भी ये इफेक्टेड हो जाती है, हाई एसिडिटी एंड अल्कलिनिटी रहती है उससे भी प्रभावित होता है, और कोल्ड वेदर से भी प्रभावित होता है, तो ऑल ऑफ दीज हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे 56 नंबर के क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन कह रहा है which of the element requires more quantity for groundnut, तो कौन सा ऑप्शन बिल्कुल इसके लिए राइट हो जाएगा? तो all of these, A P B S C जो है वो कैल्शियम है, फास्फोरस, सल्फर और कैल्शियम, तो सभी जो होते हैं वो रिक्वायर होते हैं अधिक मात्रा में, किसके लिए? ग्राउंड नट के लिए। फिर से एक बार मैं बताता हूँ, फास्फोरस की भी आवश्यकता होती है, सल्फर के लिए भी होती है और कैल्शियम के लिए भी होती है। एक यहाँ से ग्राउंड नट की बात आई तो याद आ गया, ग्राउंड नट का जो पेग होता है वो किस भाग से निकलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ग्राउंड नट का फिर से क्वेश्चन सुन लीजिए। ग्राउंड नट में जो पेगिंग होता है, कभी-कभी पूछ देता है पेगिंग स्टेज किससे संबंधित है, तो ग्राउंड नट से है, मैं बता दिया। तो जो पेग निकलते हैं उसके, वो किससे निकलते हैं? स्टेम से, फ्रूट से, लीफ से और रूट से। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे देखते हैं 57 question, nipping of axillary bud in practised in. जो ऑक्सिलरी बड का निपिंग किया जाता है वो किसमें प्रैक्टिस में लिया जाता है, किस फसल में? कैस्टर, सनफ्लावर, सेसम या नाइगर। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा, कैस्टर में इसका प्रयोग किया जाता है। देखेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम, which of the following soil condition reduce the juice quality. Most important question है ये। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पे हाई साल्ट रहेगा वो भी हमारे जूस की क्वालिटी को प्रभावित करेगा, लो पीएच रहेगा तो भी, लो या हाई पीएच, और लो कैल्शियम रहेगा तो भी हमारे जूस के क्वालिटी को इफेक्टेड कर देगा। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे 59 नंबर के क्वेश्चन की, which of the following is used for sugar cane juice. Sugar cane juice के लिए कौन सा इनमें से उपयोगी होता है? आगे हम लोग देख लेंगे इसको। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, भिंडी, कैस्टर सीड, सोयाबीन, सोयाबीन सीड। बिल्कुल ये क्लेरिफिकेशन में अर्थात गन्ने के जूस को साफ करने के लिए इन सब का प्रयोग किया जाता है। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, which of the following is used for sugar cane juice clarification. तो भिंडी जो है, कैस्टर सीड और सोयाबीन सीड, इन तीनों का प्रयोग हमारा गन्ने के जूस को साफ करने के लिए किया जाता है। आगे हम बात करेंगे सिक्सटी नंबर के क्वेश्चन की। क्या कहता है सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन हमारा, for desuckering the chemical used in tobacco. Tobacco की जो डी सकरिंग की प्रक्रिया होती है उसमें कौन से केमिकल का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे कौन सा हो जाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पे हम एन ए ए का naphthalene acetic acid in tri ethanolamine दो परसेंट रहेगा, मैलिक हाइड्राजाइड दो परसेंट हो जाएगा, आई बी ए दो परसेंट हो जाएगा। इन तीनों से हम को उपयोग कर सकते हैं किसमें, डी सकरिंग केमिकल के रूप में टोबैको की फसल में। N A A in tri ethanoline ethanolamine और मैलिक हाइड्राजाइड और आई बी ए, इन सब का प्रयोग हम डी सकरिंग में करते हैं। किस फसल में? तो टोबैको की फसल में।
अगला क्वेश्चन हमारा है most sensitive crop to magnesium deficiency. Most sensitive crop तो वो कौन सी क्रॉप है हमारी? तो पोटैटो हमारा जो है वो मैग्नीशियम के प्रति काफ़ी सेंसिटिव होता है। आगे हम बात करेंगे most indicator crop to iron deficiency. F E iron का सिंबल होता है, तो most indicator plant crop to iron deficiency is, तो वो कौन सा है? बिल्कुल राइट आंसर हमारा सोरघम हो जाएगा। सोरघम जो है वो आयरन डिफिशियंसी को इंडिकेट करता है सबसे ज़्यादा। आगे बात करेंगे which of is the deficiency symptom of K. जो पोटेशियम है उसका डिफिशियंसी सिम्टम जो होता है वो कौन सा क्रॉप डिनोट करता है? तो अल्फा अल्फा येलो, बिल्कुल। मार्जिनल क्लोरोसिस इन ग्रेप्स, अंगूर का जो मार्जिनल क्लोरोसिस होता है, क्लोरोसिस का मतलब होता है हरे रंग का गायब हो जाना, अर्थात हरिमाहीनता। पोटैटो ब्लॉची, आलू पे जो ब्लॉच पड़ जाते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं, वो पोटेशियम की कमी के कारण ही होते हैं। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन हमारे सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल राइट। आगे हम बात करेंगे के प्ले इंपॉर्टेंट रोल इन, जो हमारा पोटास है वो किस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। क्या है? लॉजिंग प्रिवेंशन, लॉजिंग से बचाता है, डिजीज असिस्टेंट, बिल्कुल, स्टोमेटल कंडक्टेंस, ये तीनों जो है हमारा इनमें जो हमारा पोटेशियम है वो बिल्कुल इंपॉर्टेंट रोल को अदा करता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे हम बात करेंगे M O molybdenum availability is reduced by, तो किसके द्वारा मॉलिब्डेनम की जो है अवेलेबिलिटी वो घट जाती है, रिड्यूस हो जाती है? तो लो पीएच के कारण भी हो सकता है, C U M N availability बिल्कुल, और presence of aluminium and iron oxide, sesquioxide भी इसे कहा जाता है। तो ऑल कंडीशन, ये ऊपर का जो तीनों कंडीशन दिया हुआ है इनमें तीनों में रहेगा तो वो मॉलिब्डेनम की अवेलेबिलिटी को घटा देता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 66 नंबर का क्या है, most wide use green manure crop is. Green manure crop जो मोस्टली वाइडली रूप से यूज़ की जाती है वो कौन सी है? तो हमारा सन हेम्प है, जिसे हम क्रोटलेरिया जुन्सिया के नाम से भी जानते हैं, जिसे हम ठेठ भाषा में सनई कहते हैं। बिल्कुल, इससे फाइबर भी निकाला जाता है। आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 67 की, high analysis fertilizer contain more than percentage of primary nutrient. High analysis fertilizer contain more than, तो कितने परसेंट मोर रहते हैं? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, 25% ऑफ प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स। जो हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र होते हैं वो 25% अधिक मात्रा में प्राइमरी न्यूट्रिएंट से होते हैं। आगे हम बात करेंगे 68 नंबर क्वेश्चन की, equivalent basicity of calcium nitrate. जो कैल्शियम नाइट्रेट का बेसिसिटी होता है वो किसके इक्विवेलेंट होता है? तो वो 21 के इक्विवेलेंट होता है। Equivalent basicity of calcium nitrate is 21, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 69 क्वेश्चन की बात करेंगे, Most commonly used phosphatic fertilizer in India. तो भारत में जो है फास्फेटिक फर्टिलाइज़र कौन सा है जो मुख्य रूप से अर्थात अधिकतम रूप से सामान्य रूप से यूज़ में लाया जाता है? तो डीएपी हो जाएगा, डाई अमोनियम फास्फेट। बिल्कुल ये जो हमारा फर्टिलाइज़र है ये सबसे कॉमनली रूप से यूज़ किया जाता है। आगे हम बात करेंगे सेवेंटी नंबर के क्वेश्चन की। The only non metal element among micronutrients is. Most important question है ये। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही है, बोरान। तो कौन सा है the only non metal element among micronutrient? Non metal micronutrients तो है ही, बट नॉन मेटल भी है। तो हमारा बोरान जो है वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंतर्गत आता है। आपको पता होगा N P K, C A M G S, ये सभी हमारे जो होते हैं ये माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के अंतर्गत आते हैं। बट नॉन मेटल की बात कर रहा है तो उसमें हमारा बी भी इंक्लूड रहता है। आगे बात करेंगे 71 नंबर के क्वेश्चन के। 71 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, K fixation is maximum in type of clay mineral. तो किस प्रकार के क्ले मिनरल में के फिक्सेशन होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बिल्कुल हमारा जो है टू संबंध एक, two ratio one with illite का जो ये इस प्रकार का जो क्ले होता है हमारा, उसमें के फिक्सेशन मैक्सिमम होता है। फिर से एक, एक बार आप लोग देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Two is to one with illite, ये हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे 72 नंबर के क्वेश्चन की, boron availability is higher in. तो बोरान अवेलेबिलिटी किसमें अधिक होती है? तो बिल्कुल हैवी सॉइल रहेगी तो उसमें अवेलेबिलिटी हाइयर रहती है बोरान की, एसिडिक नेचर पीएच की रहेगी तो भी हाई ऑर्गेनिक मैटर रहेगा तो भी बोरान हमारा अधिक मात्रा में पाया जाएगा। इस प्रकार हमारा ऑल ऑफ these answer बिल्कुल राइट हो जाएगा। बात करेंगे 73 नंबर के क्वेश्चन की, कैल्शियम कंटेंट इन जिप्सम। जो कैल्शियम होता है वो जिप्सम में कितने परसेंट पाया जाता है? तो बिल्कुल 29% होता है। सी ए जो है जिप्सम में 29% पाया जाता है। आगे हम बात करेंगे 74 नंबर क्वेश्चन की, excellent fertiliser for storage and handling. Most important question है, स्टोरेज के रूप में और हैंडलिंग के लिए कौन सा जो हमारा फर्टिलाइजर है बिल्कुल एक्सीलेंट होता है, शानदार होता है। अमोनियम क्लोराइड जो होता है वो हमारा हैंडलिंग में भी सुविधा रहती है और एक्सीलेंट फर्टिलाइजर जिसे हम स्टोर भी कर सकते हैं काफ़ी समय के लिए। आगे हम बात करेंगे sulphur content in ammonium sulphate, most important, जो भी मैं कह रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट उसको आप लोग ज़रूर नोटिस करिएगा। Sulphur content in ammonium sulphate is, तो कितने परसेंट सल्फर होता है अमोनियम सल्फेट में? तो बिल्कुल हमारा 24% सल्फर पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, yes content in ammonium sulphate, ammonium sulphate ये भी नहीं भूलिएगा, तो उसमें 24% हमारा सल्फर पाया जाता है अमोनियम सल्फेट में। आगे बात करेंगे which part of India has more erosion problem. तो भारत का कौन सा स्थान है जहाँ पे मृदा क्षरण अर्थात इरोजन क्षरण की बात की गई है जो सर्वाधिक रूप से प्रभावित होता है? तो बिल्कुल नॉर्थ ईस्ट इंडिया जो है हमारा वो बिल्कुल उत्तर पूर्वी भाग, उत्तर पूर्वी भाग जो हमारा भारत का है वो सबसे ज़्यादा इरोजन प्रॉब्लमेटिक प्लेस है, जहाँ पे सर्वाधिक मात्रा में इरोजन कॉज होते हैं। आगे हम बात करेंगे सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन की। Agrology is the study of, most most important question, agrology is the study of, तो कौन सा है? Soil science and soil management के अंतर्गत इसको रखा जाता है। आगे हम बात करेंगे 78 नंबर के क्वेश्चन की। आई होप सो गाइस आप लोग सेशन अच्छा लग रहा होगा, सो प्लीज़ आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है यार, लाइक करिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा क्वेश्चन आपको मिल रहा है, लेवल क्या है, लेवल हाई ही आने हैं। आप J R F S R F NET की तैयारी करो और पूछ दो कि खैरा रोग कैसे होता है, तो जिंक की कमी से होता है, तो ये सब विपटेल मॉलिब्डेनम की कमी से होता है, ये सब नहीं आने वाला है। पश्मीना किससे प्राप्त किया जाता है, तो ये काफ़ी बेसिक चीज़ें हो जाती हैं एग्रीकल्चर की। सो लेवल तो आपको हाई मिलेगा ही मिलेगा, इसलिए मैं कहता हूँ अधिक से अधिक शेयर करिए अपने जानने वालों तक, पहचानने वालों तक, और कमेंट ज़रूर किया करिए, लाइक तो बिल्कुल भी करना नहीं भूलिए। और पहली बार आ रहे हो प्लीज़ यार सपोर्ट करो ना, सब्सक्राइब कर लो चैनल, यार कहने में अच्छा नहीं लगता, आप लोग खुद समझदार हो। चलो बात करते हैं सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन की। एरोबिक मेथड ऑफ कंपोस्टिंग, जो कंपोस्टिंग का एरोबिक मेथड है वो किस प्रकार का मेथड है, तो बिल्कुल वो इंदौर मेथड है। इंदौर मेथड को एरोबिक मेथड के नाम से भी जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोस्टिंग से एक क्वेश्चन तो इस पर दो तीन बार से लगातार ही आ रहे हैं J R F S R F और नेट में। एस आर एफ में तो आ रहे हैं, नेट में तो एक बार आया था अभी क्वेश्चन ये। एरोबिक मेथड ऑफ कंपोस्टिंग तो इंदौर मेथड है, जो एरोबिक, एरोबिक अनएरोबिक आप लोग समझते हो कि नहीं। एरोबिक जो होता है वो वायवीय अवस्था में होता है, अनएरोबिक जहाँ होता है कि जहाँ पर लैक ऑफ एयर, जहाँ पे हवा की कमी हो, वो अनएरोबिक स्टेज होता है। तो इंदौर मेथड जो होता है वो बिल्कुल खुला रहता है, एरोबिक मेथड से के रूप में उसमें कंपोस्टिंग की जाती है। बात करेंगे 79 नंबर के क्वेश्चन की, क्या है ये? One of the major problem in rice wheat cropping system. जो राइस वीट का क्रॉपिंग सिस्टम होता है उसका मेजर प्रॉब्लम क्या होता है, तो बिल्कुल डिलेड वीट सोविंग। इनके जो क्रॉपिंग सिस्टम में आता है आप सभी लोगों को पता होगा क्या आता है, धान कट जाता है, उसके बाद में उसमें नमी इतनी मात्रा में रहती है कि फसल की तैयारी, भूमि की तैयारी नहीं किया जा सकता है जब तक कि उसमें मॉइस्चर कंटेंट बराबर ना हो जाए। उसमें पानी जमा रहता है जिससे उसकी जुताई टिलेज प्रैक्टिसेस में बाधा आती है और डिले हो जाता है वीट के सोविंग में। आगे बात करेंगे 80 नंबर के क्वेश्चन की। The most efficient phosphorus utilising crop is, तो कौन सा है जो फास्फोरस को सर्वाधिक रूप से यूटिलाइज करता है, उपयोग में लाता है। तो फास्फोरस का मेन यूटिलाइजेशन जो क्रॉप करता है वो हमारा जूट है। Most most important question.
देखते हैं 81 नंबर का question, optimum temperature required for jute growth and retting process. Most most important question है ये। ऑप्टिमम टेम्परेचर वह कौन सा तापमान होता है जो रिक्वायर होता है जूट के बढ़वार के लिए, सॉरी हिंदी में थोड़ा सा दिक्कत होता है, जूट के ग्रोथ के लिए और रेटिंग प्रोसेस इन जूट। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हमारा टेम्परेचर जो होता है वो 34 डिग्री सेल्सियस होता है। इस पर उसका जो रेटिंग प्रोसेस होता है वो बड़ी आसानी से हो जाता है। रेटिंग मतलब उसको डिफर्मेंटेशन करना, उसका फर्मेंटेशन कर देना जिससे उसके रेशे को अलग किया जा सके, वही रेटिंग प्रोसेस होता है। एंड द ग्रोथ के लिए भी 34 degree Celsius is optimum temperature in jute crop. आगे बात करेंगे हम 82 नंबर क्वेश्चन की, which of the amino acid is constituent for sulphur. कौन सा अमीनो एसिड है जो सल्फर को लिए रहता है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट के रूप में सल्फर उसमें उपस्थित रहता है। तो बिल्कुल हमारा कौन सा सही हो जाएगा, सिस्टीन में भी रहता है, सिस्टाइन में भी रहता है, मेथियोनिन में भी सल्फर पाया जाता है। तो ऑल ऑफ these, ये तीनों जो हमारे हैं ऊपर के, वो सब में सल्फर कॉन्स्टिट्यूएंट के रूप में रहता है। आगे बात करेंगे 83 नंबर के क्वेश्चन की, पहला blight of sugar cane is due to the deficiency of. जो पहला ब्लाइट होता है वो किसकी कमी के कारण होता है? तो बिल्कुल magnesium, M N, M N manganese, sorry manganese के कारण होता है, एम जी मैग्नीशियम हो जाएगा। एम एन जो है वो मैग्नीज के कारण कौन सा होता है? तो पहला blight of sugar cane, most important question ये भी है, चूँकि ये जनरली कहीं पूछा नहीं जाता है, सामने क्वेश्चन आया है तो इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये पहला ब्लाइट जो है शुगर केन का वो मैग्नीज के डिफिशियंसी के कारण होता है। आगे बात करेंगे हम 84 नंबर के क्वेश्चन की, generally water extraction pattern of four quarter of soil from top to bottom. जो हमारा जनरली वाटर का एक्सट्रैक्शन पैटर्न होता है वो फोर क्वार्टर के हिसाब से from the soil to bottom किस हिसाब से वो प्रक्रिया चलती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये साबित हो सकता है, forty thirty twenty into ten percent के रूप में ये काम करता है। आगे हम बात करेंगे scheduling of irrigation gives. Scheduling of irrigation gives क्या गिव्स करता है भाई वो? तो बिल्कुल इरिगेशन टाइमिंग और क्वांटिटी ऑफ इरिगेशन। ये शेड्यूलिंग इरिगेशन जो होता है ये दोनों चीज़ का निर्धारण कर देता है। तो both A and B are correct answer. Option number eight, question number eighty six देखेंगे, sprinkler irrigation was involve by. Sprinkler in irrigation जो था वो कब इन्वॉल्व किया गया था? तो बिल्कुल राइट आंसर हमारा हो जाएगा 1946 में स्प्रिंकलर इरिगेशन को इन्वॉल्व किया गया था, अर्थात कृषि में उपयोग किया गया था। तो कब? 1946 में स्प्रिंकलर इरिगेशन को। देखेंगे 87 नंबर के क्वेश्चन की, bench terracing is possible up to, कितने परसेंट स्लोप पर बेंच टेरेसिंग पॉसिबल होता है, कितने परसेंट ढाल पर बेंच टेरेसिंग को यूज़ में लाया जा सकता है, अर्थात उसका उपयोग किया जा सकता है। तो 33% ऑफ स्लोप, जहाँ भी 33% ऑफ स्लोप की बात कर दिया जाए ये जान लीजिए वहाँ पर बेंच टेरेसिंग को उपयोग में लाया जाएगा। आगे बात करेंगे 88 नंबर क्वेश्चन की, एग्रीकल्चर एजुकेशन डे कब मनाया जाता है? आप सभी लोग एग्रीकल्चर संबंधित हो तो आपको पता होना चाहिए, ये थर्ड दिसंबर को मनाया जाता है। कौन सा डे मनाया जाता है? तो एग्रीकल्चर एजुकेशन डे मनाया जाता है थर्ड दिसंबर को। आगे बात करेंगे 89 नंबर के क्वेश्चन की। First introduced herbicide in the world, पूरे विश्व में फर्स्ट कौन सा हर्बिसाइड इंट्रोड्यूस किया गया था, अर्थात चलन में आया था, प्रचलन में आया था? तो बिल्कुल डिनोसेप जो है ये हमारा पहला है ऐसा हर्बिसाइड जो पूरे विश्व में पहली बार उपयोग किया गया था हर्बिसाइड के रूप में। आगे बात करेंगे the range of correlation coefficient is most important और हलवा क्वेश्चन है ये, तो minus one to plus one correlation coefficient, तो ये हमारा minus one to plus one के बीच वरी करता है ये range. PH range of acid rain 91 number का क्वेश्चन है, तो एसिड रेन जो होती है उसका पीएच रेंज कितना होता है? ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, two to four point five, दो से चार दशमलव पाँच परसेंट जो होता है उसका पीएच मान होता है, दो से चार दशमलव पाँच जो उसका पीएच रेंज होता है वो होता है किसका? एसिड रेन का। आगे देखेंगे question, which of the secondary nutrient for plant growth, plant growth के पौधे की वृद्धि के लिए सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स कौन सा होता है? तो बिल्कुल कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर जो हमारा है ये सेकेंडरी न्यूट्रिएंट्स होता है फॉर प्लांट ग्रोथ। आगे बात करेंगे हम 93 नंबर के क्वेश्चन की, optimum C N P ratio for better crop production is most most important. ये सी एन पी रेशियो है, अगले नेक्स्ट वीडियो में काफ़ी चीज़ों का आपको पूछ देता है कि सीरियल्स का सी एन पी रेशियो कितना होगा, optimum C N P ratio, carbon, nitrogen और फास्फोरस। बिल्कुल, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हम आपको दे देंगे। सीरियल का कितना होता है, पल्स का कितना होता है, सॉइल का सी एन पी कितना होता है, तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में उसको अपलोड कर देंगे, वो आप लोग बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। बात करेंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा hundred is to ten is to ten. Hundred percent जो होता है वो मतलब सौ भाग जो है वो कार्बन का रहेगा, दस भाग नाइट्रोजन का और वन पॉइंट ज़ीरो भाग, सॉरी ये गलती से हो गया, जो वो फास्फोरस का रहता है, सौ, दस और एक। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, which is called deficit irrigation of scheduling irrigation. Most important question है ये, which is called deficit irrigation of scheduling irrigation, तो कौन सा होता है? तो बिल्कुल हमारा moisture stress at all stage. ये जब भी हम यूज़ करेंगे क्या करेंगे, ये सबसे बड़ा शेड्यूलिंग इरिगेशन का डिमेरिट है क्या, कि मॉइस्चर स्ट्रेस हमेशा हर स्थिति में हर स्टेज में बना रहता है। आगे बात करेंगे, production is maximum for most of the crop when the depletion of available soil moisture at the root zone. Most most important है, फिर से एक बार क्वेश्चन को मैं दोहरा रहा हूँ, production is maximum for the most of the crop when the depletion of available soil moisture at the root zone. Most most important question है ये। 75% जो होता है वो हमारा होता है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा हमारा। देखेंगे 96 नंबर के क्वेश्चन की, sprinkler irrigation can not be used under, किस स्थिति में स्प्रिंकलर इरिगेशन को यूज नहीं किया जा सकता है?
तो बिल्कुल हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer rice and jute crop किया जा सकता है, इसमें भी उपयोग में लाया जा सकता है इसको। हाई विंड एरियाज में भी लाया जा सकता है, साल्ट वाटर में भी। तो ऑल ऑफ these हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे हम बात कर लेंगे 97 नंबर की क्वेश्चन की, क्या कहता है most erodible size particle due to windage. जो मोस्ट इरोडिब-, इरोडेबल साइज पार्टिकल होता है ड्यू टू विंडेज, तो वो हमारा कितना होता है? तो बिल्कुल is less than zero point M M M. आपको पता होगा ये is less than, जब इधर कोई संख्या लिखी होती है तो इसको is less than बोलते हैं, और जब ये सिचुएशन आ जाए इसके सामने ये वाला तीर तो is greater than. इसका कहने का मतलब है जैसे मैं फाइव लिख दिया, five is greater than zero, और अगर मैं यहीं पर ये वाला सिंबल बना दिया और इसको जीरो कर दिया, यहाँ पे वन कर दिया, तो one is less than zero, zero बड़ा होता है इसके हिसाब से। अगर ये लगेगा सिंबल तब, अब मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ, होता नहीं है जनरली ऐसा। आगे बात करेंगे हम 98 नंबर क्वेश्चन की, estimated loss of top soil in India. तो जो टॉप अर्थात सरफेस की जो ऊपरी भूमि है वो कितना, ये भी यही क्वेश्चन घुमा करके पिछले वाले में पूछा हुआ था पिछले एग्जाम में कि भारत में कितनी भूमि होती है, अर्थात how many amount of soil which is caused erosion, बिल्कुल लॉस्ट बाई इरोजन। तो वहाँ पे हमारा बिल्कुल राइट आंसर क्या था, 1000 मीट्रिक टन। वही क्वेश्चन यहाँ पर घुमा दिया है थोड़ा सा, एस्टिमेटेड लॉस पूछ दिया है, तो उससे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। Top soil in the India, तो कितना है वो 1000 मीट्रिक टन जो है वो हमारा लॉस होता है हर साल, प्रति ईयर हमारा इतना लॉस होता है सॉइल का ऊपरी परत। Herbicide at sub lethal dose improve the colour of apple. तो कौन सा हर्बिसाइड है जिसका सब लीथल डोज यूज़ करके कलर के, एप्पल के कलर को इम्प्रूव किया जा सकता है? तो बिल्कुल वो हमारा हो जाएगा टू फोर्टी फाइव टी। ये जो हमारा हर्बिसाइड है इसका उपयोग करके हम एप्पल के कलर को सुधार सकते हैं। आगे बात करेंगे हंड्रेड नंबर के क्वेश्चन की, in India Striga is most problematic in, तो कहाँ पर है? तो बिल्कुल सोरघम की फसल में भी प्रॉब्लम आता है स्ट्राइगा का, और पियर मिलेट में भी आता है। ए और बी ऑप्शन बिल्कुल हमारा राइट हो जाएगा। I hope so guys, ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लेकर के आऊँगा। इसी का भी ये पूरा पेपर सॉल्व नहीं हो पाया है, प्रीवियस ईयर का पेपर है, तो अभी आगे मैं इसका सिक्सटी क्वेश्चन और बचा है तो उसको ट्राई करूँगा कि एक ही वीडियो में आ जाए। बहुत लेंदी हो जाता है इसलिए पचास पचास क्वेश्चन का लेकर के आना पड़ रहा है। और I hope so video अच्छा लगा होगा। पहली बार आ रहे हो तो प्लीज़ यार प्यार बरसाओ, लाइक करो। सक्सेस होना है तो एक दिन में सफलता नहीं मिलती, कंटिन्यूटी बनानी पड़ती है। सब्सक्राइब करो, शेयर करो और लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। कमेंट करके ज़रूर बताना जो क्वेश्चन मैं आपसे पूछा हूँ, आप क्वेश्चन आपको मिल जाएगा वीडियो के बीच में। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, best of luck and take care.